कानपुर वासियों को कानपुर मेट्रो का तोहफा मिल चुका है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी और समाजवादी पार्टी के बीच जुबानी जंग तेज है। ये मेट्रो किसकी है? कानपुर वासी कह रहे हैं कि कानपुर कानपुर वासियों की है, लेकिन समाजवादी पार्टी और बीजेपी के बीच क्रेडिट लेने का होड़ मची हुई है। हमारे साथ समाजवादी पार्टी के विधायक अमिताभ वाजपेयी, उनसे बात करते हैं। अमिताभ जी, क्रेडिट की श्रेय लेने की होड़ मची हुई है आप दोनों पार्टियों में।
देखिए, चुनाव नज़दीक है तो हर कोई श्रेय लेना चाहता है, पर कानपुर के लोग भी जानते हैं और आप मीडिया के साथी भी जानते हैं कि जो मेट्रो की आधारशिला रखी गई थी वो समाजवादी सरकार में Akhilesh यादव जी ने रखी थी। और भारतीय जनता पार्टी वालों को भी ये याद रखना चाहिए कि उस मंच पर उस समय तत्कालीन शहरी विकास मंत्री वेंकैया नायडू जी, कानपुर के सांसद, उनकी तीन धरोहर में से एक धरोहर मुरली मनोहर जोशी जी, तत्कालीन कानपुर के मेयर जगत सिंह द्रोण जी सहित भारतीय जनता पार्टी के काफ़ी नेता मौजूद थे। तो मैं समझता हूं कि उनको ये याद रखना चाहिए कि मेट्रो कानपुर वासियों की है, लेकिन इसको शुरू करने का जो श्रेय है वो समाजवादी पार्टी, उनके नेता Akhilesh यादव जी को जाता है।
आपके पूर्व विधायक मेट्रो में आते हैं, मेट्रो का सुहाना सफर कर रहे हैं, लोगों से मिलते हैं, मिलने के दौरान हंगामेबाजी की खबर आती है कि हंगामा करते हैं, ये क्या जरूरत है, इस चीज़ की क्या जरूरत है?
नहीं, मैंने कल एक वीडियो देखा जिसमें इस प्रकार की हेडिंग लगी थी जो आपने बताई है, परंतु मुझे नहीं लगा कि उसमें कोई हंगामे जैसी स्थिति थी। ये हमारे जो जो नौजवान हैं उनमें खुशी है कि हमारे नेता की सोच साकार हुई है। ये जरूर है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार होने की वजह से इसको साकार होने में पाँच साल लगे। यदि समाजवादी सरकार रही होती तो दो साल में ये सोच साकार हो गई होती। तो नौजवानों में उत्साह था, खुशी थी। मैंने जो वीडियो देखा उसमें सेल्फी लेने की होड़ मची थी विधायक जी के साथ में, लोग सेल्फी ले रहे थे। ये उनकी पॉपुलैरिटी लेवल है, किसी ने कोई हंगामा या नारेबाजी इस तरीके की नहीं करी जिसको खराब स्थिति में कहा जाए। लोगों को उत्साह है तो उत्साह के लिए ही ये इतना बड़ा प्रोजेक्ट लगाया जाता है। और चूंकि ये जो पूरी योजना है अभी आईआईटी से लेकर के मोती झील तक, ये पूरी की पूरी कल्याणपुर विधानसभा में ही चल रही है। इसलिए कल्याण विधानसभा के पूर्व विधायक सतीश निगम जी, जो तत्कालीन वर्तमान विधायक थे जब योजना चालू करी गई थी, तो वो अपनी खुशी प्रदर्शित करने के लिए, अपना धन्यवाद ज्ञापित करने के लिए मेट्रो में सफर कर रहे थे।
अमिताभ जी, आप समाजवादी पार्टी के बड़े नेता हैं, समाजवादी पार्टी के कुछ कार्यकर्ताओं ने पीएम की रैली में माहौल बिगाड़ने का काम किया, पार्टी ने कार्रवाई तो कर दी है, लेकिन इसकी जरूरत क्या थी? आपको लगता नहीं पार्टी की छवि धूमिल होती है?
नहीं, ये घटना बहुत खराब है, इसको हम लोग कहीं से भी डिफेंड नहीं कर सकते। इस पर जितनी सजा दी जाए कम है। ये विकृत मानसिकता के लोग हैं जो किसी भी दल में आ जाते हैं, क्योंकि अभी भी कह सकते हैं कि दलों में आने के लिए कोई टेस्ट तो होता नहीं है। व्यक्ति अपनी सोच के हिसाब से दल में आ जाता है, धीरे धीरे पदों पर आसीन हो जाता है। लेकिन हम लोग इसकी भर्त्सना करते हैं और इस तरह की किसी भी हिंसक घटना के हम लोग साथ नहीं खड़े हैं। ये अलग बात है कि भारतीय जनता पार्टी के गृह राज्य मंत्री का बेटा यदि किसानों पर जीप चढ़ा दे तो भारतीय जनता पार्टी उस मंत्री पर कोई कार्रवाई नहीं करती, पर समाजवादी पार्टी की तरफ से यदि ऐसी कोई गलती होगी जो समाज विरोधी होगी, जो कानून विरोधी होगी तो समाजवादी पार्टी उस पर तत्काल एक्शन लेकर के ऐसे लोगों को पार्टी से बाहर रास्ता दिखाने का काम करेगी।
आपने कहा कि Akhilesh यादव का कंसेप्ट था, आइडिया था कानपुर मेट्रो, तो आम लोगों के बीच और ज़्यादा तरीके से आप जाएंगे अब ये बताने के लिए कि कानपुर मेट्रो का तोहफा प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का नहीं लेकिन Akhilesh यादव का है?
देखिए, मुझे लगता है जो लोग पहले से दलों में बटे हुए हैं उनको छोड़ दीजिए, लेकिन जो आम जनता है वो ये महसूस करती है जो विकास परक सोच है वो Akhilesh यादव जी की थी। आज लोग ये कहने लगे हैं कि विकास तो Akhilesh के टाइम में होता था और उसके अनेकों अनेक मॉडल हैं। यदि आप चर्चा करेंगे कानपुर कानपुर चर्चा करेंगे तो आप गंगा बराज के आसपास का जो डेवलपमेंट देखेंगे, जो गंगा बराज शुक्लागंज को जोड़ता है या गंगा बराज से मंधना को जोड़ता है या मैनावती की फोर लेन हुई है, जो गोविंदपुरी का पुल था, जो फूलबाग का मैदान था, ये चौबीस घंटे बिजली देने की जो योजना थी, ये कानपुर से उन्नाव को जोड़ने का जो फोर लेन और साइकिल ट्रैक था, ये जो डिफेंस फैक्ट्रीज के पास जो साइकिल ट्रैक था, ऐसी अनेक चीज़ें Akhilesh यादव जी लेकर के आए थे। हमने ग्रीन पार्क को वर्ल्ड क्लास बना के दोबारा मैचेस शुरू करा के आईपीएल तक करा दिया था। नवीन मार्केट, मल्टी लेवल पार्किंग हम लोगों ने शुरू कराई थी कानपुर में। और यदि लखनऊ की बात कर देंगे तो मेट्रो एक्सप्रेसवे से लगा करके, कैंसर हॉस्पिटल से लेके पुलिस की सिग्नेचर बिल्डिंग से लगा करके, आरएमएल हॉस्पिटल, हाईकोर्ट की नई बिल्डिंग, लोक भवन जिसमें मुख्यमंत्री बैठते हैं, ऐसी इतनी योजना है, आलमबाग बस अड्डा है, जिन योजनाओं को आप गिना नहीं सकते। और Akhilesh यादव की जो विकासवादी सोच थी वो दिखाई पड़ती है।
Akhilesh यादव की विकासवादी सोच दिखाई पड़ती है। कुछ यहाँ पर लोग भी हैं, उनसे बात करते हैं। बाबूजी, ये मेट्रो को लेकर के होड़ मची हुई है, समाजवादी पार्टी कहती है हमने दी और बीजेपी कहती है कि हमने दी।
अब हम लोगों के लिए तो सुविधा मिल रही है, ठीक है।
मेट्रो किसकी है ये?
आम जनता के लिए है।
सुविधा है, अच्छी है।
हाँ ठीक है, अभी तो पहला आगमन है हमारा।
अच्छा, आपसे जानना चाहेंगे, आप बताइए किसकी मेट्रो है?
जनता के लिए।
जनता की मेट्रो। कुछ और लोग हैं आगे, आगे भी चलते हैं। कहाँ से कहाँ तक जा रहे हैं मेट्रो में?
यूनिवर्सिटी से मोती झील।
अच्छा, ये जो नेता कह रहे हैं कि ये समाजवादी पार्टी की है, बीजेपी की है, किसकी है मेट्रो?
अरे कानपुर वासियों की है।
किसकी मेट्रो है?
ये समाजवादी की नींव रखी हुई है, बाकी इनका उद्घाटन मोदी जी ने।
मोदी जी ने किया, आपकी नहीं है, कानपुर वासियों की?
जी बिल्कुल है।
अच्छा, ये जो लड़ाई झगड़ा चल रहा है, तमाम नेता जो है वायरल कर रहे हैं वीडियो, तोड़फोड़ करते हुए, उसको कैसे देखते हैं?
जे
कुछ नहीं मालूम है आपको? आपको मालूम है किसकी मेट्रो है ये?
मेट्रो वैसे तो Akhilesh यादव की होनी चाहिए लेकिन इस टाइम जो उद्घाटन किया गया है वो माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा किया गया है।
देखिए, बहुत सारे लोग हैं, जानते भी हैं, तमाम नेता अपने अपने दावे भी करते हैं। समाजवादी पार्टी, इस बात में कोई शक नहीं है कि समाजवादी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी में श्रेय लेने की होड़ है। इस बीच कानपुर वासियों को बड़ी सौगात, बड़ा तोहफा मिला है सुहाना सफर करने का कानपुर मेट्रो में। कानपुर से कैमरामैन पंकज निगम के साथ रतीश त्रिवेदी, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।